नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top. मैं हूं आपके साथ अमृता पांडे। Bihar के तमाम मौसम अपडेट के साथ एक बार फिर आपके बीच हाजिर है। इस वीडियो में जानेंगे मौसम का मिजाज कैसा होगा, साथ ही बारिश की स्थिति क्या होगी, तापमान कैसे होंगे। बता दें आपको कि पिछले दो दिनों से Bihar में बारिश का दौर शुरू है। बुधवार को कल Bihar के सभी जिलों में बारिश हुई, वहीं आज गुरुवार को कई ऐसे जिले हैं जहां बारिश के साथ मेघार्जन और व्रजपात की स्थिति बनी हुई है और इसको देखते हुए मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। इस दौरान पटना के भी एक या दो स्थानों पर बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग ने प्रदेश के उत्तर मध्य, उत्तर पूर्व और दक्षिण पूर्व के जिलों में मेघार्जन एवं व्रजपात का अलर्ट जारी किया है। Bihar में पिछले दो दिनों से बारिश का दौर जारी है। बीते 24 घंटों के भीतर राज्य के 38 जिलों में हल्के से मध्यम स्तर की बारिश हुई। इस दौरान शिवहर में केवल बूंदाबूंदी रही। पूर्वी चंपारण में सबसे अधिक 31.2 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। वहीं पटना जिले में 5.3 मिलीमीटर पानी गिरा। मौसम में हुए बदलाव की वजह से तापमान में भी गिरावट आई। इससे लोगों को ठंड का एहसास भी होने लगा है। प्रदेश के अधिकतर जिलों में बारिश होने के कारण अधिकतम तापमान में 14.6 डिग्री सेल्सियस तक गिरावट दर्ज की गई। गोपालगंज के तापमान में सबसे अधिक गिरावट आई है। इसके अलावा वैशाली में 11.4, पटना में 9.1 डिग्री सेल्सियस अधिकतम तापमान नीचे गिरा है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो अगले एक दो दिनों में राज्य के मौसम सामान्य होने की संभावना है। शुक्रवार से अधिकतर जिलों में बारिश का दौर थम जाएगा। पटना मौसम विज्ञान केंद्र ने गुरुवार को वैशाली, समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, शिवहर, मधुबनी, दरभंगा, सहरसा, सुपौल, मधेपुरा, खगड़िया, मुंगेर, जमुई, बांका, भागलपुर, कटिहार, पूर्णिया, अररिया और किशनगंज जिले में मेघार्जन और व्रजपात को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं मौसम विभाग के अनुसार बुधवार को पूर्वी चंपारण में 31.2, मुजफ्फरपुर में 24.5, मधेपुरा में 24.4, पूर्णिया में 19.7, जहानाबाद में 22.4, अररिया में 17.8, औरंगाबाद में 16.2, कटिहार में 14.3, खगड़िया में 12.2, भागलपुर में 14.1, गया में 11.8 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। तो बता दें आपको कि Bihar में बारिश का दौर शुरू है। मार्च का महीना चल रहा है और ऐसे में बारिश लगातार हो रही है। बुधवार को Bihar के सभी जिलों में बारिश होती रही। वहीं आज गुरुवार को कई ऐसे जिले हैं जहां बारिश के साथ मेघार्जन और व्रजपात की स्थिति बनी हुई है। मौसम विभाग ने इसको देखते हुए येलो अलर्ट भी जारी कर दिया है। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। तमाम ऐसे अपडेट के लिए The Bihar Top को फॉलो करें। धन्यवाद।